इस बिगरते मौसम में सबका गला जकड़ा हुआ है जी हाँ अगर मार्च के मौसम की बात करें तो कभी सर्दी कभी गर्मी जैसे मौसम का प्रकोप बढ़ता ही जा रहा है ऐसे में कई बार सर्दी लगती है तो कई बार गर्मी जिससे हमारा शरीर सर्दी गर्मी का शिकार हो जाता है और हम बिमार पड़ जाते हैं। जो H3N2 influenzae संक्रमित व्यक्ति से आसानी से फैल सकता है। साथी हवा का सीधा संपर्ग या एक सरफेस के जरिये संक्रमित बूदों का ट्रांसफर होना भी इसे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में इस्थनांतरिक कर सकता है। एक्सपर्स ने इस संक्रमण के इलाज के लिए एंटिबायोटिक दवाओं के इस्तिमाल के खिलाफ चेतावनी भी दी है। अब जानते हैं इसके लक्षणों के बारे में। H3N2 संक्रमण के लक्षण मौसमी फ्लू वाइरस के समान होते हैं। और इसमें बुखार और खासी, सास की तकलीफ, सीने में दर्द और हीमोपटाइसिस यानि बलगम में खून आना और अन्यलक्षण जैसे शरीर में दर्द, उल्टी और मोशन भी शामिल है।